यह घटना एक बहुत ही चौका देने वाला मामला सामने आया है एक दमपति जोडी का कहना है कि वे पिछले कुछ दिनों से परिशान रह रहा था उसे पलंग के नीचे से कुछ आवाज आ रही थी जब भी रात को सोता तो पलंग के नीचे देख कर ही सोता था लेकिन उसे कुछ भी नहीं मिला जब वे पूरी गहरी नीद में सो जाते तो उसे पलंग के नीचे से आवाज आती जिससे वे भाया भीत हो जाता था उसने अपने कमरे की भी छानबीन की लेकिन कोई सुराग भात नहीं लगा लेकिन जब उसने टोर्च की सहायता से पलंग के नीचे देखा को दंग रहा गया उसने देखा कि उसके पलंग के नीचे एक काला साप है दोने चिलाने लगे और दोनों की आवाज सुनकर पड़ोसी भी भाग आये और देखा की कमरे में एक भयानक काला साप है तो सब की बोलती ही बंद हो गई लोगों की मदद से साप को जिंदा बाहर निकला गया और उसे जंगल में छोड़ दिया लोगों का यह भी कहना है की आगर काले सब को मार कर जिंदा छोड़ देते हैं तो वे अपना बदला जरूर लेता है दोस्तों क्या यह सच है तो प्लीज लाइक और शेर जरूर करें